नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे YouTube channel RS education centre पर। साथियों, आज 17 तारीख है, तो जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं 17 तारीख से Current Affairs के, वो हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। हाल ही में भारत सरकार द्वारा की गई घोषणा के अनुसार भारत में प्रतिवर्ष स्टार्टअप दिवस कब मनाया जाएगा? तो इसका सही आंसर आपका रहने वाला है वो है आपका कि 16 जनवरी को अब भारत में प्रतिवर्ष स्टार्टअप दिवस मनाया जाएगा। क्यों मनाया जाता है या मनाया जाएगा ये है, अगर आपसे पूछ ले तो 16 जनवरी 2016, 2000 जो 16 है, 16 जनवरी 2016 में मोदी सरकार ने भारत में जो उद्योग हैं उनको बढ़ावा देने के लिए एक स्टार्टअप योजना स्टार्ट की थी। उसी के उपलक्ष्य में अब 16 जनवरी 2022 से भारत में प्रतिवर्ष स्टार्टअप दिवस मनाया जाएगा। अगर आपसे पूछ ले कि स्टार्टअप सप्ताह कब मनाया गया तो यह आपका मनाया गया है 10 जनवरी से 16 जनवरी के मध्य। अब देखते हैं जनवरी के कुछ महत्वपूर्ण दिन। तो अगर आपसे पूछ ले कि 4 जनवरी को भारत में क्या मनाया जाता है या फिर विश्व में, तो विश्व में ये विश्व ब्रेल दिवस मनाया जाता है। 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस, 12 जनवरी को अगर आपसे पूछ ले तो राष्ट्रीय युवा दिवस। और अब की बार इसका जो आयोजन हुआ था या फिर स्पॉन्सर अब की बार किया था तो वो आपका पुदुचेरी ने किया था। अगर पूछ ले आपको 14 जनवरी तो 14 जनवरी को आपका सशस्त्र बल वयोवृद्ध दिवस मनाया जाता है। पूछ ले आपसे 15 जनवरी तो 15 जनवरी को भारतीय सेना दिवस आर्मी डे मनाया जाता है। 23 जनवरी को आपका पराक्रम दिवस मनाया जाता है नेताजी सुभाष चंद्र बोस की याद में। इंपोर्टेंट दिन है, ये भी मोदी सरकार ने ही स्टार्ट किया है। और अगर आपसे पूछ ले कि जो नेताजी सुभाष चंद्र बोस थे उन्होंने एक संस्थान की स्थापना की थी, उसका क्या नाम था, तो वो था आपका फॉरवर्ड ब्लॉक, जिसकी उन्होंने 1939, 1939 में स्थापना की थी। अगर आपसे पूछे कि राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है तो यह है आपका 24 जनवरी। पूछ ले 25 जनवरी को आपका क्या मनाया जाता है तो वो है आपका मतदाता दिवस, मतदाताओं को जागरूक करने हेतु। देखते हैं अगला क्वेश्चन कि पहली विश्व बधिर टी ट्वेंटी क्रिकेट चैंपियनशिप 2023 में कहां आयोजित होगी, तो आपका सही जवाब रहने वाला है तो वो आपका केरल। केरल में आपकी पहली विश्व बधिर टी ट्वेंटी क्रिकेट चैंपियनशिप का आयोजन 2023 में होगा। अब केरल से कुछ महत्वपूर्ण तथ्य है वो देख लेते हैं कि केरल के सीएम कौन है, पिनराई विजयन। गवर्नर, गवर्नर अगर आपसे पूछे तो है आपके आरिफ मोहम्मद खान। केरल की राजधानी आपको पता है तिरुवनंतपुरम। और जो नीति आयोग है जो भारत में एसडीजी सूचकांक जारी करता है उसमें केरल अभी शीर्ष पर बना हुआ है।
और भारत का पहला ड्रोन फोरेंसिक अनुसंधान केंद्र वो भी आपका केरल में ही है। अगर आपसे पूछ ले केरल के मुख्य त्योहार तो उनमें से आता है ओणम, मकर विलक्कू, ये दोनों त्योहार केरल के इंपॉर्टेंट त्योहार में गिने जाते हैं। अगर पूछ ले आपसे जो नेशनल पार्क है वो केरल में कौन कौन से हैं, तो आपका नेशनल पार्क अगर पूछे तो साइलेंट वैली और आपका पेरियार नेशनल पार्क और एक है आपका एवरीकुलम नेशनल पार्क। ये तीनों पार्क केरल के प्रसिद्ध है। ये चीजें भी आपको ध्यान में रखनी है। अभी एक जो हाल ही की घटना है वो है कि भारत में कुंबलांगी गांव भारत का पहला सैनिटरी नैपकिन मुक्त गांव है, ये भी आपका केरल में ही स्थित है। और जो संतोष जॉर्ज हैं भारत के पहले अंतरिक्ष टूरिस्ट होंगे, वो भी आपके केरल से ही थे। ठीक है, तो ये चीजें आपको केरल से याद रखनी है। देखते हैं अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस देश ने रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिटी आधारित ई पासपोर्ट की घोषणा की है या पेशकश की है? तो इसका सही जवाब का रहने वाला है कि अपना देश भारत है, उसने अभी रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिटी आधारित ई पासपोर्ट की पेशकश की है। क्या रहने वाला है इस पासपोर्ट पे कि इसमें एक ये देखिए चिप होगी, इस चिप में आपका पूरा डाटा बायोडाटा है वो आपका रिकॉर्ड रहेगा। ये ही पेशकश भारत ने अभी पेश की है। तो ये ध्यान में रखना है कि रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिटी आधारित ई पासपोर्ट की पेशकश भारत ने की है। देखते हैं अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस देश ने भारत के साथ ब्रह्मोस मिसाइल खरीदने के लिए अनुबंध किया है? तो आपका सही जवाब रहने वाला है आपका जो फिलीपींस देश है, फिलीपींस ने भारत से ब्रह्मोस मिसाइल खरीदने हेतु तीन सौ पिचहत्तर बिलियन डॉलर का अनुबंध किया है। ये आपको ध्यान में रखना है। फिलीपींस के बारे में अगर आपसे पूछे तो फिलीपींस की राजधानी आपकी मनीला, और जो आपकी फिलीपींस की राजधानी मनीला है यहीं पर आपको रेमन मैग्सेसे पुरस्कार भी दिया जाता है। और रेमन मैग्सेसे पुरस्कार को एशिया का नोबेल पुरस्कार कहा जाता है। 2019 में ये आपका मिला था रवीश कुमार को, जो एनडीटी, एनडीटीवी जो न्यूज चैनल है उसके संपादक हैं। अब देखते हैं ब्रह्मोस मिसाइल के बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य। तो आपसे पूछे कि ब्रह्मोस मिसाइल किस प्रकार की मिसाइल है, तो ये है एक आपकी सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल। अगर आपसे पूछे, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बनता है यहाँ पे कि जो निर्भया मिसाइल है आपकी, तो वो आपकी सबसोनिक क्रूज मिसाइल है। अगर आपकी अधिकतम स्पीड पूछे ब्रह्मोस की, तो उसकी स्पीड है 3.5 मैक, ये इसकी अधिकतम स्पीड है। भारत और रूस ने इसको मिलकर बनाया है और इसका नामकरण जो किया गया था वो भारत की और रूस की दो नदियों के नाम पर किया गया था, जिसमें भारत की एक नदी ब्रह्मपुत्र और रूस की एक नदी मोस्कवा के नाम पर इसका नाम ब्रह्मोस मिसाइल रखा गया था।
और इसकी सबसे खासियत है कि इसको आप जल से भी दाग सकते हैं, पानी से भी दाग सकते हैं और आपका वायु से भी आपको अगर अटैक करना हो तो वायु से भी इसको आप दाग सकते हैं, अगर और आपको स्थल से तो आप इसको दाग ही सकते हैं। और इसके बारे में कहा जाता है कि इसको दागो और भूल जाओ, मतलब ये अपने टारगेट को अगर आपने एक बार इसमें टारगेट फिक्स कर दिया तो फिर ये अपने टारगेट्स को बर्बाद करके ही छोड़ती है। तो ये चीजें आपको ध्यान में रखना है। देखते हैं अगला क्वेश्चन, ये है ब्रह्मोस मिसाइल, भारत और रूस ने इसको मिलकर बनाया है। अगला क्वेश्चन, 14 जनवरी 2022 को भारतीय नौसेना ने किस देश की नौसेना के साथ अरब सागर में पैसेज अभ्यास पासेक्स किया है? तो इसका सही जवाब आपका रहने वाला है, इनमें से आपका सही जवाब रहेगा कि रूस की जो नौसेना है, रूस की नौसेना के साथ भारत की नौसेना ने अरब सागर में पासेक्स जो पैसेज अभ्यास है वो संपन्न किया है। अब हम यहाँ पर देखेंगे कुछ महत्वपूर्ण युद्ध अभ्यास। इनमें से जो सबसे महत्वपूर्ण युद्ध अभ्यास है वो बार-बार पूछा जाता है, ये आपका है यहाँ पर जो मालाबार युद्ध अभ्यास है। मालाबार युद्ध अभ्यास, इसमें भारत, ऑस्ट्रेलिया, जापान, इसको क्वाड देशों का समूह भी कहा जाता है। ये चारों देश मिलकर एक युद्धाभ्यास को अंजाम देते हैं। उस अभ्यास का नाम है मालाबार युद्ध अभ्यास। तो ये आपको बिल्कुल माइंड में फिट कर लेना है। अगला युद्ध अभ्यास है समुद्र शक्ति और गरुड़ शक्ति। ये दो, दो अलग-अलग युद्ध अभ्यास हैं, समुद्र शक्ति और गरुड़ शक्ति। ये किनके मध्य होते हैं? भारत एवं इंडोनेशिया के मध्य ये युद्ध, युद्ध अभ्यास संपन्न होते हैं। अगर आपसे पूछे शक्ति, वरुण और एक्स डेजर्ट नाइट, ये आपके भारत एवं फ्रांस के मध्य होने वाले युद्ध अभ्यास है। तो ये चीजें आपको ध्यान में रखनी है। एक्स डेजर्ट नाइट जो अभी लास्ट बार हुआ था वो कहां पर हुआ था? ये आपके राजस्थान के जोधपुर में संपन्न हुआ था, जिसमें राफेल ने भी भाग लिया था। अगली चीज आपको ध्यान में रखनी है कि जो एकुवेरिन युद्ध अभ्यास है वो भारत एवं मालदीव के मध्य होता है। सिलिनेक्स अगर पूछे तो भारत एवं श्रीलंका के मध्य होता है। और डस्टलिक, ये डस्टलिक भी आपका इंपॉर्टेंट है, जो भारत एवं उज्बेकिस्तान के मध्य होने वाला युद्ध अभ्यास है, उत्तराखंड के रानीखेत में संपन्न हुआ था। अगर आपसे पूछे सिम्बेक्स तो ये भारत एवं सिंगापुर के मध्य होने वाला युद्ध अभ्यास है। और जो अभी भारत और रूस की नौसेना ने अरब सागर में पासेक्स युद्ध अभ्यास की संपन्न किया है, उसमें भारत की तरफ से आईएनएस जो आपका कोची है, आईएनएस कोची, इसने आपका भाग लिया है। तो ये चीजें आपको इस क्वेश्चन में ध्यान में रखनी है। देखते हैं अगला क्वेश्चन।
हाल ही में किस राज्य सरकार ने नर्सिंग नीति की मंजूरी प्रदान की है? तो आपका सही जवाब रहने वाला है ये आपका हरियाणा ने, जो हरियाणा में सीएम मनोहर लाल खट्टर की सरकार ने हाल ही में राज्य में नर्सिंग नीति की मंजूरी दी है। तो ये चीजें आपको इसमें ध्यान में रखनी है। हरियाणा से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं वो यहाँ पे हम देख लेते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय जो सौर गठबंधन का मुख्यालय है वो हरियाणा के गुरुग्राम में स्थित है और इसके महानिदेशक अगर आपसे पूछ ले तो वो है आपके अजय माथुर। जो पहला ग्रेन एटीएम, यानी जैसे आप एटीएम से पैसे निकालते हैं वैसे ही आपको एटीएम के डालते ही अगर आपको अगर अनाज मिले तो वह है आपका ग्रेन एटीएम। ये आपका पहला ग्रेन एटीएम भारत में गुरुग्राम में स्थापित किया गया। अगर पूछे आपसे पहला हेली हब तो वो भी आपके हरियाणा के गुरुग्राम में स्थापित किया गया। और जो राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान है वो भी आपके हरियाणा के करनाल में स्थापित है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने भारत में कारों में जो आठ यात्रियों वाले वाहन हैं कितने एयरबैग अनिवार्य करने की घोषणा की है। जो जो सड़क दुर्घटनाएं जो बढ़ रही हैं दिन प्रतिदिन उनको कम करने के लिए भारत सरकार की तरफ से एक कदम उठाया गया है कि जो आठ यात्रियों वाले वाहन हैं उनमें जो एयरबैग है वो उन्होंने मिनिमम इतने अनिवार्य कर दिए हैं। तो आपका सही जवाब रहने वाला है इसका कि आपके छह बैग आप छह एयरबैग आपको मिनिमम उसमें लगाने ही होंगे। ये कंपनियों के लिए आपकी अनिवार्यता इन्होंने घोषित की है। अगला क्वेश्चन है आपका, हाल ही में किसने भारतीय टेस्ट क्रिकेट टीम के, के पद को छोड़ दिया है? तो आपका सही जवाब रहने वाला है विराट कोहली ने भारत के टेस्ट क्रिकेट टीम के कप्तान के पद से इस्तीफा दे दिया है। इन्होंने हाल ही में पहले टी ट्वेंटी, उसके बाद में बीसीसीआई ने इनको वनडे कप्तानी के पद से हटाया और अभी हाल ही में विराट कोहली ने दक्षिणी अफ्रीका के साथ हुई टेस्ट, जो अभी टेस्ट प्रतियोगिता चल रही थी उसमें हार के बाद इन्होंने जो टेस्ट क्रिकेट टीम है उसके कप्तान के पद से इस्तीफा दे दिया है। तो ये चीजें आपको ध्यान में रखनी है। अगला क्वेश्चन, विराट कोहली भारतीय टीम के पूर्व कप्तान, तीनों फॉर्मेट में कप्तानी करते थे, लेकिन अभी तीनों फॉर्मेट टी ट्वेंटी, वनडे और टेस्ट तीनों से ही कप्तानी के पद से इस्तीफा दे चुके हैं। अगला क्वेश्चन, हाल ही में पद्म विभूषण प्राप्त पंडित बिरजू महाराज का निधन हुआ है, वह संबंधित थे आपका, अगर इनके जो नृत्य की शैली है वो आपसे इसमें पूछा है तो आपका सही जवाब रहने वाला है जो कथक नृत्य है उससे ये संबंधित थे।
और बिरजू महाराज जो लखनऊ घराने से संबंधित थे, उनका निधन हाल ही में 17 जनवरी को ही मतलब हुआ है। तो देखते हैं भारत के कुछ प्रमुख शास्त्रीय नृत्य, वो हम यहाँ पे देख लेते हैं कि जो भरतनाट्यम है वो उससे संबंधित राज्य है आपका तमिलनाडु, कथक है आपका वह है आपका उत्तर प्रदेश, कथकली आपका केरल, कच्चीपुड़ी कुचिपुड़ी अगर आपसे पूछे तो वो आपका आंध्र प्रदेश, और ओडिसी आपका है उड़ीसा से, मणिपुरी है आपका मणिपुर से, सत्रिय है ये आपका असम से, असम में एक नृत्य और है बिहू, और ये आपका मोहिनी अट्टम है ये है आपका केरल से। देखते हैं अगला क्वेश्चन, पंडित बिरजू महाराज जिनका जन्म 4 फरवरी 1938 और इनका निधन हुआ है 17 जनवरी 2022 को। अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य में जल्लीकट्टू का आयोजन किया गया? तो आपका सही आंसर रहने वाला है वह है आपका तमिलनाडु में जल्लीकट्टू का आयोजन किया गया है। अब देख लेते हैं कल का सवाल कि हाल ही में 15 से 18 वर्ष के सभी बच्चों का टीकाकरण करने वाला देश का पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा बना है? तो आपका जो सही जवाब रहेगा वो रहने वाला आपका लक्षद्वीप। लक्षद्वीप आपका इसका सही जवाब है। तो ये थे आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन Current Affairs के। आपको क्लास कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। अगर आप भी किसी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो जुड़ जाइए हमारे साथ Current Affairs की तैयारी करने के लिए। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा, तथा चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि Current Affairs के क्वेश्चन डेली आपको मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।